वहलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब उफ्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे फ्रेंट्स आज हम बात करेंगे मिस्टर वेक्टर फूर रही है और हम जानेंगे इसमें क्या-क्या स्थिति स्टाउक में बन सकती है तो सबसे पहले में स्टॉक के ट्रेंड की बात करूं तो आप खुद से देख रहे हैं स्टॉक अप्ट्रेंड में लगताल स्टॉक उपर जा रहा है स्टॉक में नीचा नहीं कोई संभावनन नहीं दिख रहा है यहां आप देखेंगे 20 डे मूविंग अवरेज इसे अगर मैं तो कोई सपोर्ट ही नहीं दिख रहा है अब देखते हैं इसको सपोर्ट लेता है कि नहीं उम्मीद तो है लेका लेकिन यहां 20-day moving average अल्रेडी उपर निकल चुका है सपोर्ट से तो उमीद है कि सपोर्ट को आप फेस ना करें ठीक है अगर मैं रिजिस्टेंस की बात करूं तो इस टापने रिजिस्टेंस भी बनाया है वह आठ सो एकतालीस रुपए के असपास और सपोर्ट है आपका साथ सो उन्सट रुपए के असपास अब क्या करना चीए मेरे हिसाब से अगर स्टोक यहां से आपको आठ सो अगर आपको ब्रेकाउट देता है तो फिर आप यहां तक बेट करेंगे लगबग 660 रुपए तक ध्यान रखेंगे यह लेवल साइज का 660 रुपए तक आपको नीचे आता हुआ फिर दिख सकता है लेकिन यहां से आपको ब्रेकाउट दिखता है तो फिर आप एक अच्छे टार्गेट के लिए स्टॉक में जा आपको डाइवर्जन्स देखने को मिल रहे हैं यानि के स्टॉक आरेसा ही नीचे जा रही है तो इसका संभाव ना हो सकती है कि स्टॉक नीचे आए संभाव ना है कुछ कहने ही सकते क्योंकि भाई इसमें तो कोई गारेंटी ले नी सकता मार्केट है लेकिन मेरे हिसाप से स आप के सब्सक्रा करें पर यहां पर तो फिर से ऊपर जाएगा प्राइब यहां पर आपको ब्रेकंआउट देगा जब तक कि इस ट्रैंड सक्क्राइब तब तक आपको डरीट मिल सकता है तो देखते हैं अज़ेजों एक वाइंगण गी यहां सब्सक्रा रहां बइको स्round झाल झाल